नमस्कार साथियों, JHARKHAND FIGHTERS में आप सभी का स्वागत है। हमारे चैनल में जितने भी नए लोग हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और सेशन को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज हम लेकर आए हैं मॉक टेस्ट, तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। बोलता है कि राजेंद्र मेडिकल कॉलेज रांची, जिसकी स्थापना 1960 में हुई, झारखंड राज्य निर्माण के बाद इसका नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया? इसका आंसर हो जाएगा Ranchi institute of medical science. Next question है, झारखंड के किस जिले में चावल अनुसंधान केंद्र और मृदा शोध एवं अनुसंधान संस्थान है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हजारीबाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रांची विश्वविद्यालय को विभाजित कर विनोबा भावे की स्थापना हजारीबाग में किस वर्ष की गई? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राष्ट्रपति ने बिहार राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को 25 अगस्त 2000 ईस्वी को स्वीकृति प्रदान की? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों के आर नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड पंचायती राज अधिनियम 2001 को पंचायत राज में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने संशोधन किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी 50%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की जनजातियों में किसे सरल कारीगर के रूप में वर्गीकृत किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option B Mahli. Next question है, कजली कब गाया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए वर्षा ऋतु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग में अवस्थित इंदिरा गांधी आदिवासी विद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ चौरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जनजातीय शोध अनुसंधान संस्थान कहाँ है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रांची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में सामाजिक आर्थिक रूप से विकलांग, आश्रयहीन एवं वेश्यालयों की महिलाओं को सशक्त करने हेतु कौन सी योजना चलाई जा रही है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महिला स्वाधार योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरसों पानी गुफा कहाँ अवस्थित है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option B Hazaribagh. Next question है, जैतगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा option A Arjun Singh.
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मुंडा शासन व्यवस्था में सभा में चूना तंबाकू बांटने का कार्य कौन करता है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए पान खवास। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिरसा मुंडा तकनीकी छात्रवृत्ति जनजातीय विद्यार्थियों को क्यों प्रदान किया जाता है? ऑप्शन ए है मेडिकल की पढ़ाई हेतु, बी इंजीनियरिंग की पढ़ाई हेतु। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों उपरोक्त दोनों की पढ़ाई हेतु, मेडिकल की पढ़ाई और इंजीनियरिंग की पढ़ाई दोनों के लिए देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के आदिम आदिवासी समूहों के लिए बनी मुफ्त चावल योजना का नाम क्या है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी डाकिया योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, P E A I S का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पंचायत सशक्तिकरण और जवाबदेही प्रोत्साहन योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, M E Y S A का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंचायत महिला एवं युवा शक्ति अभियान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन जिनफ्रा J I N F R A से क्या तात्पर्य है? इसका आंसर हो जाएगा option C Jharkhand infrastructure development corporation. Next question है दोस्तों, पूर्वी सिंहभूम के दक्षिण पूर्वी हिस्से में स्थित उस महत्वपूर्ण शहर का नाम क्या है जो चावल की मिलों, तेल मिलों, साबुन कारखानों और बांस के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? इसका आंसर हो जाएगा चकुलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन को लागू करने के लिए कौन सा निकाय विदित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों झारखंड राज्य आजीविका संवर्धन समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय महिला बॉक्सर ने 2004 और 2005 में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता? इसका आंसर हो जाएगा option A Aruna Mishra. Next question है दोस्तों, मुख्यमंत्री जनवन योजना के लिए वृक्षारोपण की अधिकतम सीमा क्या है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 50 एकड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, J T E L P का पूर्ण रूप क्या है? इसका आंसर है दोस्तों option A Jharkhand tribal empowerment and livelihood programme. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना गोपाल दास मुंजाल की है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी मौलश्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रीति बाला गीत के लेखक कौन है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बुद्धू बाबू। अगला क्वेश्चन है, झारखंड विश्व के सबसे धनी खनिज क्षेत्रों में से एक है। देश के कुल कोयला भंडार का कितना प्रतिशत झारखंड राज्य में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सत्ताईस पॉइंट थ्री प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि <clears throat> JIADA J I A D A Jharkhand industrial area development authority, यह एक स्वायत्त निकाय है जो राज्य में औद्योगिक विकास के लिए कार्य करते हैं। इसकी स्थापना किस वर्ष हुई? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य फसल राहत योजना के लिए कितने करोड़ रुपए राशि में प्रदान किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी सौ करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री पशुधन योजना के अंतर्गत कौन सी योजना शामिल है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों। दोनों में कौन सा है? देखिए, पशुपालन प्रक्षेत्र की योजना और बी गठित क्षेत्र की योजना, ये दोनों योजना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत किस रंग का राशन कार्ड वंचितों को अलग से जारी किया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड राज्य में महिला सशक्तिकरण हेतु किस हेल्पलाइन नंबर की शुरुआत की गई है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वन एट वन। अगला क्वेश्चन है, तो निम्नलिखित में से कौन से मुख्यमंत्री हैं जो मनमोहन सिंह सरकार में केंद्रीय कोयला मंत्री रहे लेकिन उन्हें तीस साल पुराने चिरूडीह केस के कारण इस्तीफा देना पड़ा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option D Shibu Soren. Next question है, विचार करें, पहला बोकारो का कुल क्षेत्रफल अट्ठाईस हजार अट्ठाईस सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है। दूसरा, बोकारो जिला का निर्माण एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को की गई थी। तीसरा, बोकारो जिले का निर्माण तीन ब्लॉक धनबाद तथा आठ ब्लॉक गिरिडीह से जोड़कर बनाया गया था। उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है? बोला कि ये तीनों जो हम लोग अभी पढ़े हैं उसमें से तीनों में से कौन सा एक सही है? तो देखिए ऑप्शन ये है एक और तीन, बी एक और दो, ऑप्शन सी दो और तीन, ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी एक और दो। एक और दो में क्या एक बार और देखते हैं। बोकारो का कुल क्षेत्रफल अट्ठाईस सौ अड़तीस किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है, ये सही है। दूसरा है बोकारो जिला का निर्माण एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को की गई थी, तो ये भी सही है। बोकारो जिले का निर्माण तीन ब्लॉक धनबाद और जो ये तीन ब्लॉक धनबाद तथा आठ ब्लॉक गिरिडीह से जोड़कर बनाया गया था, ये गलत है। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी वन और टू सही हो जाएगा। J A R D C L अर्थात Jharkhand accelerated road development company limited किसकी संयुक्त कंपनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी है, उपायुक्त दोनों। दोनों में कौन कौन सा है? देखिए, पथ निर्माण विभाग झारखंड सरकार और infrastructure leasing and finance service. तो ए और बी इसका आंसर दोनों हो जाएगा, मतलब उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रांची व जमशेदपुर शहर में नेचुरल गैस स्वच्छ ऊर्जा का वितरण कार्य करने के लिए इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का किस संस्था के मध्य समझौता हुआ? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option C, gas authority India limited G A I L. Next question है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है, दामोदर घाटी परियोजना की स्थापना 1950 ईस्वी में की गई थी। दूसरा है, दामोदर घाटी परियोजना में कुल आठ बड़े बांध हैं। तीसरा है, दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत तीन तापीय विद्युत केंद्रों तथा अवरोधक बांध की स्थापना का प्रावधान किया गया था। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी। दामोदर घाटी परियोजना में कुल आठ बड़े बांध हैं, ये भी सही है। और दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत तीन तापीय विद्युत केंद्र तथा अवरोधक बांध की स्थापना का प्रावधान किया गया था, ये भी सही है। दामोदर घाटी परियोजना की स्थापना जो 1950 ईस्वी में नहीं हुआ था। तो चलिए इसका आंसर हो जाएगा दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा गलत सुमेलित है? बोलता कौन सा गलत है? हुंडरू स्वर्णरेखा नदी पर है, ठीक है। हेपाद घाघरा और सुखलदारी कन्हर। ऑप्शन डी देखिए जोन्हा कांची, ये जो है ये गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहाड़िया जनजाति में शिक्षा के प्रसार हेतु कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पहाड़िया दिवाकालीन विद्यालय योजना, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा योजना विश्व बैंक आई ए ए टी द्वारा सहायता प्राप्त परियोजना है? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, सौर शक्ति परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड भारत के कुल कितने राज्यों की सीमाओं से लगा हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाँच राज्य। दोस्तों आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you, जय हिंद। फिर मिलते हैं अगले सेशन में।